अगर मुझे से कोई कहे कि तुम कुछ दिनों में मर जाओगी तो मैं आखिरी कुछ दिन उसके शेहर में बिताना चाहूँगी उसका शेहर जो इस दुनिया में मेरी सबसे पसंदीद अजगा है मुझे मौका मिले तो मैं पूरी उम्र भी वहां गुजार सकती हूँ उसके शेहर की कई सड़क, कई स्टेशन, कुछ गलिया और एक घर मुझे उतना ही चाहते हैं जितना मैं उसे उन्होंने देखी हैं चेहरे पर इंतिजार न सह पाते हुए मिलन से पहले के तडपते भा और फिर आलिंगन में बंदे सुकू पाते हिदे वो जगए जहां जहां भी हम दोनों बिछड़े वहां जमीन पर गिर गए मेरे कुछ अश्रू और वहां उग गए फूल जो फिर दिये गए प्रेम में हाँ वो शेहर मुझे प्रिया है क्योंकि वहां हर जगए हैं हमारी स्मिर्थियां हम यानि मैं और वो जिसका वो शेहर है हाँ वो शेहर मुझे प्रिया है क्योंकि वहां हर जगए हैं हमारी स्मिर्थियां जो मेरे या तुम्हारे मर जाने के बाद भी वहीं रहेंगे या फिर जीवन में जितनी बार भी हम वहां से गुजिरेंगे इस मितियों के फूल फढ़ देंगे हमारा हिदय अपनी खुश्पू से मैं बार-बार उन्हें दोराना चाहती हूँ हाँ मैं वापिस उसके शेहर जाना चाहती हूँ मेरे ख्याल से कोई शेहर नहीं होता केवल एक भीड का सम्हू या भूमी का हिस्सा वो होता है ऐसास जिसके हर हिस्से में बसी होती है मौपत वहां जाकर प्रेमी से भेट हो नहों किन्तु प्रेम से अवश्य हो जाती है और एक शहर कुछ भी नहीं बल्कि एक इनसान की यादों का बक्सा है या एक किताब जहां आप लिखते हैं प्रेम कहानी अपने प्रियतम के साथ या कोई सिलाई जिससे बुने जाते हैं नई किसे या बस उस शक्स से दुबारा टकरा जाने की उमीद एक वाक्य मैं कहूं तो सहर है एक हिद जिसकी धड़कन है आपके प्रेमी के लिए आपका प्रेम